अब हम लोग निकल रहे हैं लेक देखने जो की बहुत ही खुबसूरत है लेक घूमने के लिए जो रास्ता है वो गेट पे जो गार्ड भे आते हैं हम लोगोंने उनसे पुछा कि ये किधर से जाएं उन्होंने बताया और हम लोग निकल गया निकलने के बाद सबसे मज़ेदार बात ये हुई कि वहाँ से फिर फोन आया कि वही आपका तो चार्जर छूट गया यहाँ और फिर हम लोगों को वापस जाके चार्जर लेना पड़ा मैं बाहर निकली ही थी कि फोन आ गया उसमें और फिर मुझे वापस अंदर बैठना पड़ा रास्ते में ये दिख रहा था ना सुंदर लग रहा था बहुत ही नोसेंट दिख रहा था ये बच्चों को बहुत मजा आ रहा था इसे देख रहा था रास्ते में बंदर भी दिख रहते लोग उन्हें रूपके केला भी खिला रहे थे अब हम लोग पहुचने वाले हैं जील के पास और बीच में ये जो दिख रहा है ये जंगल सफारी जाने का रास्ता है इसी से होके जाते हैं लोग हम लोग पहुच गए हैं यहां 100 रुपे का टिकट लगता है उसमें 20 रुपे का कोल्डरिंग्स पानी जूस कॉफी कुछ भी ले सकते हैं ये लोग गारी पार्क करें तब तक में बहार निकल गई हैं इतना सुन्दर जील है कि देखते ही बन रहा है भीर बहुत ज्यादा है यहां पर यहां पर एक पैलेस भी बना हुआ है इसमें कैंटिंग वगएरे है वाश्रू में सब सुविधाएं और यहां आप स्टे भी कर सकते हैं यहां नीचे उतर के जाके तब बोटिंग करने की सुविधा है यह जील देखी कितना कुपसूरत है और बहुत ही साब सुत्रा भी दिख रही है बहुत ही नीट अन क्लीन है कि बोटिंग के लिए अलग से टिकट है हम लोग जा रहे हैं बोटिंग के लिए रखक तीन मंजिल नीचे उतर के तब जाके बोटिंग करना होता है हम लोग बैठ गए बोट पे देखिए बच्चे किते खुज हो रहे हैं बड़े भी बहुत खुज है यह ही इतना सुन्दर जील इस चील के अंदर ना मगर मच भी है जो बोट चला रहे थे वे यह वो बता रहे थे कि इसके अंदर बहुत सारा मगर मच है कितना सुन्दर लग रही है ठंड भी लग रही थी पानी के बीच में और मना करने के बावजूद बच्चे पानी चूने के लिए परिसान थे और यह देखिए पानी को चूही लिया उन्होंने फिर मिलते हैं आगे वीडियो में कितना सुन्दर लग बावजूद